आइए kudukh kahaani के लेखक Vimal Toppo की लिखी कहानी lottery का हिंदी अनुवाद सुनाता हूँ। Lottery lottery lottery, एक रुपये में लखपति, दस रुपये में करोड़पति, सौ रुपये में अरबपति। सिक्किम राज्य की lottery, Bhutan lottery, Paschim Bengal lottery, Nagaland lottery, मात्र एक रुपये, दस रुपये, सौ रुपये में एक टिकट, बस बन जाइए रातों रात करोड़पति। भाग्य परीक्षा, तकदीर आजमाइए, लक ट्राई कीजिए, आपका लक है तो लाख मिलेगा, लाख ही लाख। भैया भाभी दीदी मौसी बहन जी, कटाइए टिकट और बन जाइए करोड़पति। सामुक तालाब बाजार में ऐसा ही लालच देकर टिकट वाला माइक से टिकट बेच रहा था। लोग सौदा करने के बजाय टिकट खरीद रहे थे। खुयू बुढ़ा चावल खरीदने बाजार गया था। घर से बोला गया था, पैसा बचेगा तो सस्ता वाला झींगा मछली लेते आना। चावल खरीदने के बाद पैसा बचता है तो खुयू सोचता है, एक पाव झींगा मछली ही खरीदा जाएगा, सीला पुठिया और चलानी मछली क्या खाना, बहुत महंगा है और इसमें कांटा भी मिलता है और इसमें चोकर और पोटा भी निकल जाता है। ढाई सौ ग्राम खरीदेंगे तो मात्र दो सौ ग्राम बचेगा। इससे अच्छा तो झींगा मछली ही खाएंगे, कुछ भी व्यर्थ नहीं जाता। ऐसा सोचकर वह मछली बाजार की तरफ जाने लगता है कि कलुआ से भेंट हो जाता है। कलुआ भाई ही लगता है, एकदम मतवार और जुआड़ी है। भेंट होने के तुरंत बाद ही खुयू से पूछता, बाजार हो गया का दादा, देखिए क्या क्या खरीदे, बोलकर झोला में झांकता है। झोला में सिर्फ चावल था। कलुआ बोला, बस चावल और क्या खरीदोगे कि मछली बाजार तरफ जा रहे हो? खुयू बोला, तुम्हारी भाभी ने कहा है पैसा बचेगा तो झींगा मछली लेते आने को। कलुआ बोला, धत तरीके, झींगा मछली खरीदोगे दादा, मेरे घर में ही तो सुखाया हुआ है, चलिए मैं जितना होगा उतना दे दूंगा, चलिए उधर किसी से भेंट करना है, कहकर कलुआ जाने लगा। खुयू बूढ़ा भी पीछे पीछे हो लिया। बाजार के बाहर एक और बाजार है। उस बाजार में डेगची और भंडा भरा हुआ है। औरतें और लड़कियां एक कतार में बैठी हुई हैं। इसको डोब्बो बाजार कहते हैं। कलुआ खुयू को एक हड़िया बेचने वाली के पास ले गया और अपनी तरफ से दो दो गिलास हड़िया पिलाता है। खुयू तो अपने बीमार आदमी, पीकर और नशा हो गया। लौटते समय lottery वाले का माइक से फिर आवाज़ आती है, lottery lottery, लक आजमाइए लखपति, करोड़पति बन जाइए रातों रात। कलुआ खुयू से कहता है, आओ तो दादा मैं lottery खरीदता हूँ, कहकर lottery वाले की तरफ गया। खुयू भी पीछे पीछे गया। वह जानता था कि lottery एक जुआ है।
कई लोग का घर जुआ से उजड़ गया है। इसी लॉटरी के कारण ही पारेश बाबू का जमीन जायदाद, घर बंगला, मोटर गाड़ी सब बिक गया था। लॉटरी या जुआ सब खतरनाक नशा है। इधर कलुआ पचास रुपये से नंबर मिलाकर पांच टिकट खरीदता है। ये सब खुयू खड़े होकर देख रहा था। कलुआ बोला, लॉटरी लगने से पैसा आएगा तो घर बनवाऊंगा, खेत खरीदूंगा, बच्चों का ब्याह करवाऊंगा। मैं पक्का बोल रहा हूँ खुयू दादा, इस बार लॉटरी लगना ही लगना है। आप बस देखते रहना, मैं पूरी रात में अमीर आदमी बन जाऊंगा। मेरे हाथ में रुपया नहीं है, इसलिए आज लोग तो क्या कुत्ता भी नहीं सूंघता है। लॉटरी लगेगा तो पैसा होगा तो लोग कलुआ बाबू कहकर पुकारेंगे। दुनिया सिर्फ धनी लोगों को ही पहचानती है। अगर आपके पास पैसा कौड़ी नहीं है तो आपका ज्ञान बुद्धि, पढ़ा लिखा होने का मोल सब बेकार है। मुझे पैसा मिलने दो, तब देखना दुनिया के लोगों को दिखा दूंगा मैं। ऐसा कहते हुए कलुआ टिकट को अपने पॉकेट में रखता है और चुनौती निकालकर खुयू को खैनी देता है, फिर स्वयं भी खाता है। कलुआ की बात सुनकर खुयू के मन में भी लोभ समाने लगा। खुयू धोती में दस रुपये का नोट बांध रखा था। जांच करने पर पैसा मालूम पड़ता है तो सोचता है कि मछली क्या खरीदूं, कलुआ तो लॉटरी खरीद ही रहा है, इस दस रुपये से मैं भी लॉटरी ही खरीद लेता हूँ। और सोचता है लॉटरी लगेगा तो मेरा भी किस्मत चमक जाएगा, मैं भी बड़ा आदमी बन जाऊंगा। कलुआ के जैसा ही मैं भी ज़मीन खरीदूंगा, गाय बैल खरीदूंगा, पहले मोटरसाइकिल खरीदूंगा या चार चक्का मारुति। नहीं नहीं, अगर खरीदना ही है तो बड़ा लॉरी खरीदूंगा, बहुत काम आएगा। खेत जोतने के लिए बैल ना खरीदकर ट्रैक्टर ही खरीदने से अच्छा होगा। खुयू को सोच में पड़े देखकर लॉटरी टिकट बेचने वाला बोला, क्यों चाचा, आप टिकट नहीं लोगे? खुयू कुछ भी नहीं बोला, बस टिकट को देखकर विचार करने लगा। लॉटरी वाले को तो टिकट बेचना है। टिकट वाला खुयू को बुलाकर बोला, चाचा ये देखिए, सिर्फ दो टिकट बचे हैं, ये पश्चिम बंगाल का जैकपॉट है, इसमें ज़रूर फंसेगा पूरे एक करोड़ रुपये। आप विश्वास कीजिए, दो टिकट सिर्फ दस रुपये में, ये अंतिम टिकट है, लकी टिकट, चिंता मत कीजिए, इसका खेल आज ही है। कहते हुए खुयू के पॉकेट में टिकट रख देता है। खुयू बुढ़ा मोह करते हुए दस रुपये का नोट लॉटरी वाले को दे देता है। लॉटरी खरीदकर ठीक किया कि नहीं खुयू को समझ नहीं आ रहा था, समझने के लिए समय भी नहीं था। अब छह कोस की दूरी तय करते हुए कलुआ के साथ खुयू भी घर की ओर पैदल चलने लगा। नशा रहने तक तो ठीक ही था, जैसे जैसे नशा उतरने लगा खुयू के सिर पर चिंता मंडराने लगा। खुयू चिंतित था।
दस रुपये का बेकार में ही टिकट खरीद आया। लॉटरी भी लगेगा कि नहीं? लोग हजार हजार का टिकट खरीदते हैं, किसी का भी तो लॉटरी आज तक नहीं लगा है। और इस दस रुपये का टिकट का क्या भरोसा? बुड़बक कहीं का कहकर अपने को कोसता है। उसकी पत्नी या घर की मालकिन उससे पचास रुपये तो मांगेगी ही। अगर कलुआ झींगा मछली नहीं दिया तो मुश्किल हो जाएगा। वह अपनी पत्नी को पता नहीं लगने देगा कि वह लॉटरी टिकट खरीदा है। टिकट को वह बांस के खंडहर में छिपा कर रख देगा। लॉटरी लगेगा तभी निकालेगा, नहीं तो लॉटरी को जला देगा और सारा बात अपने तक ही सीमित रखेगा। कितना जलेगा? दस रुपये ही तो जलेगा। खुयू ऐसा सोचने लगता है। वास्तव में कलुआ झूठा निकला, पोरपोरो था कलुआ। घर पहुंचकर बोला, झींगा मछली तो नहीं है दादा, मैंने यहीं रखा था तुम्बा में, दिख नहीं रहा है। शायद आपकी बहुएं पकाकर खा गई होंगी या किसी को बांट दी होंगी, ये तो कह नहीं सकता। अब तो बात ही खत्म हो गई थी। खुयू निराश होकर वापस आ गया। घर में ठीक वैसा ही हुआ जैसा वह रास्ते में सोचा था। चावल के अलावा और कुछ नहीं पाकर उसकी पत्नी उसे खरी खोटी सुनाने लगी। कहने लगी, बिना सब्जी के खाना गला से उतरता है क्या? मांस मछली नहीं तो कम से कम एक मुट्ठा साग ही तो खरीद लाते। केवल खाना पका कर रख दूंगी। डांटेगी भी क्यों नहीं, बच्चों के लिए बाजार से खाने को लड्डू मुढ़ी भी नहीं लाया था वह। उसकी पत्नी गाल फुलाकर लेट गई। बच्चे भी बासी खाना में नमक डालकर खाए, फिर वो भी सो गए। खुयू बीमार तो था ही, ऊपर से छह कोस चलकर थका हुआ भी था, ऊपर से खाली पेट, पत्नी का नाराज होना, बच्चों का बात न करना, फिर लॉटरी टिकट खरीद कर बड़ा पाप करना। यही कारण था कि खुयू के सारी रात दस्त होता रहा। सुबह होने तक खुयू अधमरा सा हो गया था। गांव के लोग बैलगाड़ी में ढोकर सामुकतला अस्पताल पहुंचा दिए। वृद्धावस्था में पुरानी बीमारियां भी ताज़ा होने लगी थी। खुयू पहले से ही हृदय रोगी था, ऊपर से लॉटरी की टिकट खरीदकर अपने रोग को और बढ़ा दिया। दिल की धड़कन और तेज हो गई थी। उस कलुआ की लालच भरी बातों से खुयू ठगा गया था। अब इस बीमारी से जूझ रहा था। आदमी जिएगा कि नहीं, ये सोचने की बात हो गई थी खुयू की पत्नी के लिए। अब गाल पकड़कर रहने से नहीं चलेगा।
कुछ तो करना ही पड़ेगा। खुयू की पत्नी डॉक्टर के पास गई और घर के हालात के बारे में सब कुछ कह डाली और विनती की कि खुयू किसी भी हालत में ठीक हो जाए। डॉक्टर उससे कहा, खुयू हृदय रोगी है, उसके साथ दुलार प्यार से बात करना ही सही होगा। उसकी सारी गलती को माफ़ करना होगा, गलती को देखते हुए भी अनदेखा करना होगा, उसे भरोसा दिलाना होगा कि उसने जो कुछ भी किया है या करता है सब ठीक ही है। अगर कोई भी काम उसके मर्जी के विपरीत होता है, कोई दुख की बात होती है, तो किसी भी समय खुयू की सांसें थम सकती है। ऐसा सुनकर खुयू की पत्नी का मन मायूस हो गया। खुयू को बचाने के लिए पुरानी बातों को भूलकर खुयू से अच्छी अच्छी बातें करने लगी। ऐसी प्यार भरी बातें सुनकर खुयू की जान में जान आई। कहा जाता है कि रोगी व्यक्ति को सांत्वनापूर्ण बातें करने से स्वास्थ्य दवा दारू से तेज़ी से ठीक होने लगता है। इससे रोगी को साहस, ताकत मिलता है और वह जल्दी से ठीक होने लगता है। गांव घर के लोग रोगी से मिलने आते हैं, हाल समाचार पूछते हैं। ऐसे में भी आधा रोग खत्म हो जाता है। दो दिन बीत गया, डॉक्टर खुयू को छुट्टी नहीं दिया। वह बीपीएल कार्ड वाला है, खाना पीना अस्पताल से ही मिलता है। रोग तो खुयू के हृदय में है, पेट में तो नहीं, इसलिए वह तीनों पहर का खाना भर पेट खाता है। तीसरे दिन पंचायत सदस्य और बाजार का वो लॉटरी वाला भी खुयू को देखने के लिए अस्पताल पहुंच गए। कमरे में प्रवेश करते ही हंसते हुए हाल खबर पूछने लगे और जल्दी ठीक होने की दुआ करने लगे। खुयू के हाथ पैर को पकड़कर देखे, सिर सहलाया। ऐसा देख खुयू अचंभित हो गया। अरे आज सूरज पश्चिम से कैसे निकल गया? ये पंचायत सदस्य तो खुयू को जानते भी ना थे, आज इनकी आंखों में दया भाव कहाँ से उमड़ आया? इंदिरा आवास योजना लाभ लेने के चक्कर में चार साल पंचायत सदस्य के चक्कर काटते काटते चप्पल घिस गए, पर अब तक कुछ लाभ नहीं मिला। आज ये किस लिए मेरे आसपास मंडरा रहे हैं? ऐसा सोचने लगा खुयू। उसको समझ आ गया था कि आने वाला चुनाव में वोट के लिए ये सारा तामझाम हो रहा है, लेकिन खुयू जानता था कि इस बार चुनाव में खुयू इस सदस्य को वोट नहीं देगा। इसके रहते खुयू को ना तो घर मिला, ना कुआं, ना रास्ता, ना ही सौ दिन का रोजगार। नहीं नहीं, अंधों का डंडा एक ही बार खोता है, बार बार नहीं। खुयू को कहावत याद आ गई। पंचायत सदस्य और लॉटरी वाला डॉक्टर के चेंबर में घुसकर बहुत देर तक बात किए और तीनों खुयू के कमरे में आए।
अब तो डॉक्टर भी उन दोनों की ही तरह हंसकर बात कर रहा था। यह खुयू को हैरान कर देने वाला बात था। डॉक्टर चटर्जी अपने यंत्र को खुयू के दिल के ऊपर रखता है और लंबी लंबी सांस लेने को कहता है। आंख और जीभ को भी देखकर जांच करता है और खुयू की पत्नी से कहता है, और एक सप्ताह तक खुयू को अस्पताल में रहना पड़ेगा, जब तक ठीक नहीं हो जाता छुट्टी नहीं मिलेगा। तुम घर चली जाओ, सेवा करने के लिए हम लोग हैं, नर्स लोग भी हैं, समझी? खुयू की पत्नी हाँ में सिर हिलाई। पंचायत सदस्य पचास रुपये का नोट निकाल निकाल कर उसकी पत्नी को घर जाने के लिए किराया देता है। खुयू की पत्नी पैसे लेकर घर लौट जाती है। डॉक्टर अपने चैम्बर में चला जाता है। पंचायत सदस्य और लॉटरी वाला भी मोटरसाइकिल चालू करके चल जाते हैं। डॉक्टर चटर्जी अलीपुर के साइकाइट्रिस्ट डॉक्टर मित्रा को फ़ोन लगाता है। डॉक्टर मित्रा शाम में खुयू को देखने पहुंचा। वहां उसने सभी प्रकार का जांच करता है। Blood pressure, cardiology, ECG, x-ray सभी फ्री में किया जाता है, एक भी पैसा खर्च नहीं होता है। अंत में डॉक्टर मित्रा खुयू से पूछता है, वह क्या खाना चाहता है? खट्टा, मीठा, मसालेदार? क्या वह किससे ज़्यादा प्यार करता है, पत्नी या बच्चे? किसके ऊपर ज़्यादा विश्वास या भरोसा है? नींद लगता है या नहीं? गुस्सा आता है या नहीं? किस समय धड़कन तेज हो जाती है? इस प्रकार का और भी सवाल पूछता है। खुयू जो समझा वो बता दिया और जो ना समझ सका वो नहीं बता पाया। लेकिन डॉक्टर का सवाल पर सवाल पूछना खुयू को समझ नहीं आया। डॉक्टर मित्रा डॉक्टर चटर्जी से कहता है, खुयू का लालच को धीरे धीरे घटाना होगा। जैसा कि तुमने फ़ोन पर बताया कि खुयू का एक करोड़ का लॉटरी लग गया है और वह हृदय रोगी भी है। अगर लॉटरी वाला बात खुयू को बता देते हैं तो करोड़पति बनने की बात सुनकर खुशी के मारे खुयू को हार्ट अटैक भी आ सकता है, इससे उनकी जान भी जा सकती है। अब उन्हें थोड़े थोड़े रुपये का लालच देना होगा, जैसे आज एक हज़ार, कल दस हज़ार, लाख, दस लाख, फिर करोड़। इस प्रकार से उसे पैसे की बात सुना सुना कर आदत बना देना है। इस प्रकार से करोड़पति बनने से खुशी से जो हार्ट अटैक होने का खतरा है उसको कम किया जा सकता है। अचानक ऐसा खबर पाकर आदमी की हार्ट अटैक से जान भी जा सकती है। अतः जान बचाने के लिए डॉक्टर चटर्जी को ही यह काम करना पड़ेगा, दूसरों से नहीं होगा। डॉक्टर चटर्जी डॉक्टर मित्रा की बात को मान लेता है। दूसरे दिन सुबह दूसरे रोगियों की जांच करते हुए डॉक्टर चटर्जी खुयू के पास पहुंचा और पूरे शरीर की जांच करते हुए बोला, खुयू, तुम्हारा रोग जल्द ही ठीक हो जाएगा, तुम चिंता मत करो। अच्छा एक बात बताओ, सच सच बताना। बोलिए हुजूर, क्या जानना चाहते हैं? खुयू बोला। डॉक्टर बोला, मान लो मैं तुम्हें एक हज़ार देता हूँ तो तुम उसका क्या करोगे? खुयू थोड़ा सोचकर बोला, हुजूर उस एक हज़ार का मैं अपने पत्नी और बच्चों के लिए कपड़े खरीदूंगा। ठीक है, डॉक्टर चला जाता है ऐसा बोलकर। भला डॉक्टर उसे क्यों एक हज़ार देगा, खुयू समझ नहीं पाया। डॉक्टर दूसरे दिन फिर लोभ देते हुए पूछा, खुयू अब बताओ, अगर मैं तुम्हें दस हज़ार दूंगा तब उस रुपये का क्या करोगे? दस हज़ार की बात सुनकर खुयू का मुंह खुला रह गया, क्योंकि उसके परिवार में आज तक इतना पैसा नहीं देखा था। तो उसने डॉक्टर से पूछ ही लिया, हुजूर भला आप मुझे दस हज़ार क्यों देंगे? डॉक्टर हंसते हुए बोला, बस यूं ही पूछ रहा हूँ, आप बताओ तो क्या करोगे इतने रुपये का? खुयू जवाब देता है, दूध के लिए गाय खरीदूंगा, खेत जोतने के लिए बैल खरीदूंगा। डॉक्टर हंसते हुए चला जाता है। अगले दिन डॉक्टर फिर से रुपये के बारे में पूछता है। इस बार वह दस लाख रुपये के बारे में पूछता है। डॉक्टर की रोज रोज की पैसों की सवाल पूछने से जान गया था खुयू कि डॉक्टर अगले दिन भी फिर से वही सवाल करेगा, इसलिए वह पहले से तैयारी की हालात में तुरंत बोला, हुजूर दस लाख मिलेगा तो सामुकतला में ज़मीन खरीदूंगा, घर बनवाऊंगा और बच्चों के लिए मोटरसाइकिल भी खरीदूंगा। गुड, वेरी गुड बोलकर डॉक्टर चला गया। आखिरी दिन डॉक्टर तैयार होकर आया। आज करोड़ रुपये के बारे में खुयू से पूछना था। दस लाख तक तो ऐसा कुछ भी असामान्य घटना नहीं घटा था खुयू के साथ, तो करोड़ रुपये की बात पर भी खुयू को सामान्य ही रहेगा। डॉक्टर को ऐसा लगने लगा था, क्योंकि खुयू गरीब तो था ही लेकिन मजबूत इरादा वाला था। डॉक्टर खुयू के कमरे में हंसते हुए अंदर गया और बोला, खुयू कैसा लग रहा है? आज और दिन से अच्छा लग रहा है। हुजूर आज छुट्टी दोगे क्या? खुयू बोला, हाँ छुट्टी तो देंगे, लेकिन मेरे आखिरी सवाल का जवाब ठीक ठीक दे पाओगे तो अभी ही दे देंगे, अगर नहीं दे पाए तो एक सप्ताह और रुकना पड़ेगा। डॉक्टर बोला, जी हुजूर अवश्य जवाब दूंगा। खुयू बोला, अच्छा ठीक है बोलकर डॉक्टर रोज की तरह जांच करने लगा। खुयू ठीक हो ही गया था, धड़कन सामान्य था, ब्लड प्रेशर भी ठीक था, खुयू स्वस्थ लग रहा था। यही समय, यही सही समय था लॉटरी की बात करना। लॉटरी खुयू की किस्मत में ही लगना था। इस दौरान पंचायत सदस्य और लॉटरी वाला भी कई बार आए और चले गए थे। इस करोड़ रुपये में तीन लाख रुपए एजेंट को कमीशन के रूप में मिलना था। खुयू टिकट को काउंटर में जमा करता है तो पैसा भी हाथों हाथ मिल जाना है।
पैसा मिलता है तो खुयू करोड़पति बन जाएगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। ऐसा सोचते हुए डॉक्टर चटर्जी खुयू के सामने खड़ा हो गया, कमर में हाथ रखा और बोला, खुयू मान लो आज ही तुमने लॉटरी का टिकट खरीदा और आज ही एक करोड़ का लॉटरी लग जाता है, तो तुम उस पैसे का क्या करोगे? इस हजार लाख दस लाख की बात सुन सुनकर खुयू गुस्सा आ गया था। वह धीरे धीरे उठकर पलंग पर बैठा और डॉक्टर से बोला, अगर आज मेरा एक करोड़ का लॉटरी लगता है तो आधा हिस्सा आपको ही दे दूंगा। डॉक्टर चकित होकर बोला, ये तुम क्या बोल रहे हो? खुयू बोला, मैं ठग नहीं रहा हूँ डॉक्टर साहब, गरीब झूठ नहीं बोलते, बड़े लोग को नहीं ठगते। मैं कसम खाकर बोल रहा हूँ, एक करोड़ मिलेगा तो मैं तुम्हें बराबर बांट दूंगा। डॉक्टर खुयू को हैरानी से देखते हुए बोला, खुयू बोलना आसान है, करना नहीं, जरा सोच समझ कर बोलो। खुयू बोला, मैं कुड़ुख आदिवासी हूँ साहेब, मेरा वादा है, इस गरीब का जबान है आपसे। डॉक्टर खुयू की बात सुनकर हड़बड़ा गया, तो क्या यह कुड़ुख गरीब आदमी हमको आधा हिस्सा देगा? एक करोड़ का आधा पचास लाख होता है, मतलब मैं पचास लाख का मालिक बन जाऊंगा। हे भगवान, इतना पैसा अचानक से मिलेगा क्या? बाद में यह आदमी अपने वादे से मुकर तो नहीं जाएगा? डॉक्टर सोचने लगा। डॉक्टर के पूरे शरीर में हलचल मच गया, आवाज़ भी कांपने लगा था। डॉक्टर पूछा, खुयू तुम अपने वादे से मुकर तो नहीं जाओगे? खुयू कमर में बंधा हुआ लॉटरी का टिकट को निकालते हुए बोला, देखिए साहब, मुझ पर विश्वास नहीं है तो ये लीजिए लॉटरी का टिकट, आप ही रख लीजिए और पैसा मिलने पर आधा हिस्सा मुझे दे दीजिएगा। ऐसा कहते हुए टिकट को डॉक्टर की ओर बढ़ाया। डॉक्टर चटर्जी ने टिकट लेने के लिए हाथ बढ़ाया ही था कि कटे पेड़ की तरह फर्श पर सीधे गिर पड़ा और टिकट भी नहीं ले पाया। उसी समय नर्स कुजूर भी ट्रे में दवाई पकड़े हुए कमरे में प्रवेश करती हैं और देखती हैं कि डॉक्टर चटर्जी फर्श पर गिरे पड़े हैं। छूकर देखती हैं तो मालूम पड़ता है डॉक्टर की सांसें बंद थी, उसका दिल का दौरा पड़ने से मृत्यु हो गया था।